Most important theorem 12th standard maths 1 का, अगर आप नीचे कमेंट करते हो, अगर 1000 कमेंट होता हो तो आज या कल मॉर्निंग तक मैं आपको मैथ्स 2 का भी मोस्ट इंपॉर्टेंट थ्योरम दे दूंगा और पूरा का पूरा सॉल्यूशन के साथ है, इससे ज्यादा आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। कितना मार्क्स कंफर्म होगा सब कुछ मैं यहाँ पे स्टार्टिंग में आपको बताने वाला हूँ, तो फटाफट भाई नीचे कमेंट कर दो। देखो 2023 का जब पेपर आया तो उस पेपर में क्वेश्चन नंबर 34 वाला जो तो था वो 4 मार्क्स का वहां पे थ्योरम पूछा गया और यहाँ पे थ्री थ्री मार्क्स का थ्योरम पूछा गया, तो 6 और 4 10 होता है। और दोस्तों यहाँ पे भी 4 मार्क्स का पूछा गया, बट 2 मार्क्स का उसके अंदर क्वेश्चन था और 2 मार्क्स का थ्योरम था, तो हम इनडायरेक्टली समझ के चल रहे तो 12 मार्क्स का यहाँ पे थ्योरम था और वो सम भी आप सॉल्व कर सकते थे, ऐसा कुछ नहीं था। अब यहाँ पे अगर हम ध्यान दें तो 2022 के पेपर में थोड़ा सा हमें अलग तरीके से चीजें देखने को मिली। यहाँ पे, आ, 3 मार्क्स, यहाँ पे देखो 4 मार्क्स का एक क्वेश्चन था, ये 3 मार्क्स का, 4 3 7 और 4 मार्क्स आप यहाँ भी कंसिडर कर सकते हो, बट 2 मार्क्स का क्वेश्चन था, 2 मार्क्स का थ्योरम था, तो अगर आप कंसिडर करके चलते हो तो 4 4 8 और 3 11, तो मतलब अप्रोक्सीमेट अगर मैं बात करूं या 11 या 9 आप कंसिडर कर सकते हो दोनों में से। अब यहाँ पे अगर आप बात करोगे तो ये जुलाई का पेपर है और आपको पता है कि ये ऑलरेडी ये फेल वालों का पेपर रहता है, जो लोग फेल हो जाते हैं या तो कुछ प्रॉब्लम रहता है तो उनको जुलाई में जिनको देना है। तो इस साल का जो पेपर है इसके अंदर दोस्तों लास्ट वाले क्वेश्चन में 3 थियरम पूछे गए और 3 थियरम पूछे गए, तो यहाँ पे दो-दो मार्क्स का क्वेश्चन है और क्वेश्चन सॉल्व करना बहुत सिंपल सा है। आप अगर मेरा लाइव सेशन भी अटेंड कर लोगे तो भी आराम से हो जाएगा। और पूरा का पूरा हमने मैथ्स 1 और मैथ्स 2 का वन शॉट वीडियो गिरी ट्यूटोरियल्स पे बना के अपलोड किया है, प्लेलिस्ट में जाके गिरी ट्यूटोरियल के देख सकते हो। मैंने अगर आपने वो पूरा का पूरा वन शॉट अगर आपने देख लिया तो ही आपका काम कंप्लीट हो जाएगा। और क्वेश्चन नंबर अगर मैं 17 की बात करूं तो यहाँ पे 3 मार्क्स का था, तो दोस्तों 4 4 4 कितना हुआ, 12 हुआ, और 3 अगर मैं ऐड करता हूं तो 15 मार्क्स के आसपास का यहाँ पे पार्ट थ्योरम पूछा गया, बट यहाँ पे दो-दो मार्क्स के क्वेश्चंस भी थे। तो इनडायरेक्टली हम समझ के चल सकते हैं कि भाई 12 मार्क्स के आसपास का जो पार्ट रहेगा वो हमारा क्या रहेगा, थ्योरम का रहेगा। मतलब अगर आपने थ्योरम अच्छे से कवर कर दिया, मैं इसलिए सम वाला पार्ट नहीं ले रहा हूं, तो आप आराम से अगर आपने सम भी नहीं सॉल्व किया, अगर आपने थ्योरम में कैसा है कि आप ऐसे ही प्रैक्टिस करो और जाके बोर्ड एग्जाम में लिख दो, तो ये वाला पार्ट अगर आपने बहुत अच्छे से कवर कर दिया तो आपको पूरे के पूरे 12 मार्क्स तो आपके झोली में आ जाएंगे। हाँ, बट उसके लिए आपको मैथ्स 1 का भी थ्योरम करना होगा, मैथ्स 2 का भी, और कुछ थ्योरम जो मैं सबसे पहले सॉल्व करा रहा हूँ वो आपको फटाफट मेरे साथ सॉल्व करना चाहिए। अब देखो यहाँ पे एक्यूट एंगल लेसन नंबर 4 और लेसन नंबर 5 के थ्योरम मैथ्स 1 के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और कभी कभार लेसन नंबर 3 के भी आते हैं। Acute angle between the line represented by the equation is given by, तो भाई अपने को एक्यूट एंगल फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, लेट, देखो हम यहां पे लिखेंगे let required और हमें रिक्वायर्ड इक्वेशन लेट लेने की जरूरत नहीं है, हमें रिक्वायर्ड इक्वेशन दिया है, गिवन इक्वेशन हमें दिया हुआ है दोस्तों। तो देखो हम गिवन इक्वेशन ले रहे हैं। गिवन इक्वेशन क्या है दोस्तों, a x square two h x y plus b y square which is equal to zero. अब हमें ये गिवन इक्वेशन दोस्तों दिया है। अब दोस्तों मैं यहाँ पे लेट क्या कंसिडर करूंगा, let m one and m two be the slopes of given pair. ये जो गिवन पेयर दिया है ना दोस्तों, पेयर ऑफ लाइन जो दिया है ना, उसका स्लोप मैं एम वन और एम टू ले रहा हूँ। और आपको एक कॉन्सेप्ट पता है कि आप यहाँ पे सम ऑफ स्लोप ले लो, ये फॉर्मूला आपको याद होगा दोस्तों, क्या आएगा minus two h upon b. देखो दोनों के नीचे बी है, और यहाँ पे अगर आप मल्टीप्लीकेशन ऑफ स्लोप लेते हो m one into m two, तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों ए अपॉन बी। तो देखो ये वाला भी पार्ट आपको पता है, ये वाला भी पार्ट आपके दिमाग में देखो मैं बिठाते जा रहा हूँ। अब आपको क्या करना है, फर्स्ट स्टेप ये इतना दिमाग पे बिठा के रखना। अब सेकेंड स्टेप क्या है, सेकेंड स्टेप में आपको क्या करना है पता है, m minus m two, m one minus m two का होल स्क्वायर का फॉर्मूला अप्लाई करना है। जो अगर जिन्होंने मेरा वन शॉट वीडियो देखा होगा उनको पता होगा, मैंने उसमें भी करा है। तो यहाँ पे क्या आएगा m one plus m two का होल स्क्वायर, और यहाँ पे क्या आता है four into m one into m two. तो ये फॉर्मूला है difference square which is equal to sum square minus four into product. अब सम स्क्वायर का जो वैल्यू है दोस्तों क्या है, minus two h upon b, और यहाँ पे इसका मैं होल स्क्वायर ले रहा हूँ, ये क्या है दोस्तों फोर है, इसका वैल्यू क्या है दोस्तों ए बाय बी। अगर मैं इसे सॉल्व करूँ तो दोस्तों माइनस टू का स्क्वायर फोर एच स्क्वायर, और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों बी स्क्वायर, और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों फोर ए और अपॉन बी। अब मैं अगर इसको आगे सॉल्व करने की कोशिश करूँ, देखो आगे अगर मैं इसे सॉल्व करने की कोशिश करूँ तो हम किस तरह से सॉल्व कर सकते हैं। देखो m one minus m two का whole square which is equal to, yes यहाँ पे क्या है दोस्तों फोर एच स्क्वायर, यहाँ पे क्या है दोस्तों बी स्क्वायर है, यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो क्या है दोस्तों फोर है, ए है और यहाँ पे बी है। मैं क्या करूंगा पता है, नीचे का डिनोमिनेटर सेम करूंगा। अगर यहाँ बी स्क्वायर है तो यहाँ भी करूंगा। यहाँ पे बी करने के लिए मुझे इसको बी से मल्टीप्लाई करना होगा और ऊपर बी से बैलेंस करना होगा। मैं अपने मन से थोड़ी ना कुछ भी कर सकता हूँ। तो देखो ये क्या होगा four h square upon b square minus ये क्या हो जाएगा दोस्तों फोर ए ए बी और नीचे बी स्क्वायर। जब भी हमारा डिनोमिनेटर सेम हो जाता है तो अपन उसको वन टाइम लिखते हैं और ऊपर वाले पार्ट को हम प्लस ऑफ माइनस जो भी है तो हम कर देंगे। अगर आप ध्यान से देखोगे तो दोस्तों ऊपर वाले पार्ट में से फोर कॉमन है तो अंदर क्या बचेगा दोस्तों h square minus a b, four हमने बाहर ले लिया। अब अगर आप ध्यान से देखोगे तो दोस्तों एम वन, मैंने बोला थियरम को ना मैथ्स की तरह सॉल्व करो। अगर थियरम को आप थियरम की तरह जिस दिन सॉल्व करने लगोगे ना उस दिन बहुत प्रॉब्लम होगा। अब देखो भाई ये स्क्वायर हटाना है तो हम क्या करेंगे दोस्तों, टेकिंग स्क्वायर रूट, हम क्या लेंगे दोस्तों square root on both sides, both साइड्स। अब यहाँ पे अगर आप स्क्वायर रूट लोगे तो ये m one minus m two होगा, क्योंकि स्क्वायर है, स्क्वायर रूट लेने पे कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पे फोर का स्क्वायर रूट कितना आएगा दोस्तों, टू, और यहाँ पे कोई स्क्वायर नहीं है तो ये पूरा होल स्क्वायर में स्क्वायर रूट में चले जाएगा। देखो ना यहाँ पे आप जैसे ही स्क्वायर रूट दोगे तो फोर का क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा। और यहाँ पे होल, अगर ये वाला स्क्वायर से मत लेना, ये पूरे का एक साथ स्क्वायर रूट जाएगा। तो यहाँ पे अगर स्क्वायर ऐसे होता तो ये भी कैंसिल हो जाता, बट स्क्वायर नहीं है तो इसलिए हम स्क्वायर रूट के फॉर्म में लिखेंगे। नीचे जैसे मैं अगर ऐसा स्क्वायर रूट लूंगा तो स्क्वायर और स्क्वायर रूट कैंसिल हो गया दोस्तों, यहाँ पे नीचे क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। तो देखो ये सिंपल सा स्टेप हमने लिख दिया। अब ये स्टेप लिख के आप यहाँ पे आगे का पूरा का पूरा पार्ट अब आगे सॉल्व कर सकते हो। अब देखो अब मैं क्या कर रहा हूँ, आपको क्या करना है दोस्तों, एक्यूट एंगल निकालना है। तो मैं लिख रहा हूँ let theta be an acute angle between given pair one, मतलब गिवन पेयर ऑफ वन जो हमारा लाइन है उसके बीच में जो एंगल है उसको मैंने थीटा कंसिडर किया। यस, टेन थीटा का फॉर्मूला क्या है दोस्तों, आपको पता होगा, इसका फॉर्मूला हमने इलेवेंथ में पढ़ा है, m one minus m two, one plus m one into m two. तो दोस्तों देखो जस्ट आपने एक आंसर निकाला m one minus m two का, ये देखो यहाँ पे आंसर निकाला है, ये देखो m one minus m two. तो मैं इसे इक्वेशन नंबर फर्स्ट दे दे रहा हूँ, फर्स्ट नहीं सेकेंड। अब देखो यहाँ पे क्या है टू, देखो जो हमने निकाला है टू अंडर रूट ऑफ, एक सेकेंड ना, two under root of h square minus a b, और नीचे आई थिंक बी स्क्वायर है कि बी है, एक बार देख लो, नीचे आई थिंक बी है, हाँ बी हमने ले लिया। अब दोस्तों यहाँ पे वन है और आपको ये देखो मल्टीप्लीकेशन ऑफ स्लोप पता है, ये देखो मल्टीप्लीकेशन ऑफ स्लोप आपको पता है ए बाय बी, तो भाई आप डायरेक्ट वहां पे मल्टीप्लीकेशन ऑफ स्लोप लिखो, यहाँ पे देखो ए बाय बी। अब आपको क्या करना है दोस्तों, ये देखो यहाँ पे ये पूरा का पूरा पार्ट आपका हो गया, ये देखो ये टू है, ये अंडर रूट है, ये h square minus a b है, ये क्या है दोस्तों बी है, ये बी वाला पार्ट यहाँ पे आ जाएगा और ये ए वाला पार्ट ऐसे रहेगा और नीचे बी। अब देखो ये बी बी कैंसिल हो गया, तो फाइनली अगर मैं लिखने जाऊँ तो मैं कैसे लिखूंगा दोस्तों, tan theta which is equal to, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, ध्यान से देखो यहाँ पे मैं क्या लिखूंगा, two under root of h square minus a b, और नीचे क्या बचा है बी प्लस ए को मैं उल्टा लिख रहा हूँ ए प्लस बी, और यही हमें दोस्तों प्रूफ करना था, फाइनली हमने प्रूफ कर दिया। तो यहाँ पे आप इस तरह से अपना थियरम प्रूफ कर सकते हो। तो फाइनली यहाँ पे हमने दोस्तों अपना जो हमारा थियरम था वो हमने बहुत ही सिस्टमेटिक वे में पूरा का पूरा थियरम क्या कर दिया दोस्तों, प्रूफ कर दिया। अब चाहिए तो आप यहाँ पे जो आपने पुटिंग किया था, यहाँ पे पुटिंग किया था, तो यहाँ पे आप लिख सकते हो फ्रॉम सेकेंड।
देखो फर्स्ट वाला थ्योरम हो गया और ये थ्योरम बहुत बार एग्जाम में पूछा है। अब नेक्स्ट थ्योरम की ओर आ रहा है दोस्तों। देखो इस थ्योरम को भी हमें सॉल्व करना है। देखो क्या बोला है, homogeneous equation of degree 2 in x and y, और हमें दिया है इक्वेशन। बस हमें बोलना है कि ये जो हमारा इक्वेशन है दोस्तों वो कहाँ से पास हो रहा है दोस्तों, ओरिजिन से पास हो रहा है। और कभी भी कोई भी इक्वेशन ओरिजिन से पास होता है तो उसका इक्वेशन ये होता है दोस्तों, ये हमेशा याद रखना, y equal to m x, ये मतलब उसके अंदर आपको c वाला पार्ट नहीं दिखाई देगा, मतलब y equal to m x plus c नहीं दिखाई देगा। अगर c दिखाई दिया मतलब वो ओरिजिन से नहीं पास हो रहा है। तो इसके लिए हमेशा याद रखना दो केसेस हैं। अब देखो जो हमें गिवन इक्वेशन दिया है, अब देखो गिवन मैं डायरेक्ट सॉल्व कर रहा हूँ इक्वेशन। अब यहाँ पे मैं क्या ले रहा हूँ, या तो आप ऐसे भी लिख सकते हो होमोजीनियस इक्वेशन, वो पूरा लाइन लिखो, वो पूरा का पूरा लाइन लिखो। क्या थ्योरम है तो थोड़ा बहुत लिखना चाहिए। देखो जो मैं लिख रहा हूँ homogeneous equation of degree 2 in x and y, क्या है equation, a x square two h x y plus b y square which is equal to zero. अब दोस्तों इसको हम दो केसेस में सॉल्व करेंगे। बहुत सिंपल सा इसका सॉल्यूशन है, अगर आप सॉल्व करना चाहो तो। देखो केस वन हम ले रहे हैं, केस वन में मैं क्या कर रहा हूँ पता है, b equal to zero put करूंगा और केस टू में b is not equal to zero. तो ये इक्वेशन नंबर फर्स्ट। जब आप b is not equal to zero put करोगे तो आप पहले वाले इक्वेशन को बस b से मल्टीप्लाई कर लेना, बस ये चीज ध्यान रखना। अब देखो b equal to zero अगर मैं वन में पुट कर रहा हूँ इन इक्वेशन फर्स्ट, तो इक्वेशन फर्स्ट में अगर मैं पुट करूँ तो ये क्या हो जाएगा, ए एक्स स्क्वायर, ये टू एच एक्स वाई, और यहाँ पे बी जीरो हो जाएगा। तो ये देखो बी जीरो की वजह से ये पूरा टर्म जीरो हो जाएगा। अब देखो लास्ट टाइम पे पढ़ोगे फिर भी बहुत अच्छे चीजें समझ में आएगी। अब ये दोनों में ध्यान से देखोगे तो एक्स कॉमन है तो अंदर ए एक्स बचेगा, यहाँ से क्या बचेगा दोस्तों, two h y equal to zero, then x equal to zero और a x plus two h y which is equal to zero. अब यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो इसमें कोई भी आपको सी वाला टर्म नहीं दिख रहा है। देखो ये एक्स वाला टर्म है, ये भी एक्स वाला, वाई वाला। एक्स और वाई के अलावा आपको कोई ऐसा सेपरेट टर्म नहीं दिखाई दे रहा है, जैसे प्लस ए प्लस, हाँ ए है एक्स के साथ है, तो आप देयरफॉर बोल सकते हो, therefore above equations passing through origin. अब ये इक्वेशन पासिंग थ्रू ओरिजिन ऐसे भी आप लिख सकते हैं, therefore equation passing through origin. अब ये हो गया। अब ये होने के बाद दोस्तों अब नेक्स्ट केस हम लेंगे। देखो दूसरा केस बहुत सिंपल है। देखो केस टू, केस टू क्या लोगे दोस्तों, b is not equal to zero. अब b is not equal to zero जब रहेगा तो आपको हमेशा याद रखना है मल्टीप्लाई करना है b in equation one. Equation one में पहले आपको b मल्टीप्लाई कर देना है। ये देखो ये इक्वेशन है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों, ए बी एक्स स्क्वायर, यहाँ पे क्या आएगा two h b x y, और यहाँ पे क्या हो जाएगा b square y square which is equal to zero. अब अगर मैं ध्यान से देखूं तो हमेशा याद रखना कि आपको ए वाला जो पार्ट है, एक्स स्क्वायर वाला पार्ट है, उसको इक्वल के वहां पे भेजना है। तो यहाँ पे क्या आएगा two h, two h b x y plus b square y square. देखो ये वाला पार्ट अगर मैं यहाँ पे भेजूँ तो क्या आएगा ए बी एक्स स्क्वायर। अब देखो दोस्तों यहाँ पे हमें हमेशा एक टर्म ऐड करना है, वो टर्म कौन सा ऐड करना है आपको तुरंत पता चल जाएगा। देखो यहाँ पे बी है, यहाँ पे वाई है, इसमें भी बी है वाई है, और आपको पता है कि जब हम ए प्लस बी का होल स्क्वायर लिखते हैं तो उसमें टू आता है, तो ये टू भी गायब हो गया। तो इसमें बचा क्या दोस्तों, एच एक्स बचा है। देखो एच और एक्स बचा है, तो आपको यहाँ पे क्या करना पता है, add h x square form में लेना ऑन बोथ साइड, दोनों साइड आप क्या करो दोस्तों इसको ऐड करो। तो देखो मैं यहाँ पे आगे ही ऐड कर दे रहा हूँ, h square x square plus two h b x y plus b square y square. और यहाँ पे भी देखो दोस्तों हमने इसको ऐड किया और ये जो पीछे वाला पार्ट है उसको वैसे ही लिखा है। यहाँ पे देखो इसके आगे प्लस साइन है, मतलब ऐड किया। अब दोस्तों क्या होगा पता है, ये पूरा का पूरा होल स्क्वायर में कन्वर्ट हो जाएगा। होल स्क्वायर में कन्वर्ट करना बहुत सिंपल सा काम है। देखो यहाँ पे होल स्क्वायर लिखा, यहाँ पे ये किसका स्क्वायर है, एच एक्स का, ये किसका स्क्वायर है दोस्तों, बी वाई का। यहाँ पे साइन क्या है दोस्तों, प्लस। यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो दोनों में से एक्स स्क्वायर बाहर आएगा, अंदर क्या बचेगा दोस्तों, एच स्क्वायर, और यहाँ पे क्या बचेगा दोस्तों, ए बी। अब यहाँ तक की चीजें होने के बाद अब जस्ट मैं क्या करूंगा, स्क्वायर रूट लूंगा, या तो मैं ये स्क्वायर को वहां पे भेजता हूँ। तो देखो यहाँ पे क्या होगा दोस्तों, h x plus b y, ये स्क्वायर वहां पे गया तो ऐसा पूरा का पूरा रूट बनेगा, और एक्स स्क्वायर है और क्या है दोस्तों ये देखो। अब यहाँ पे h x plus b y, यहाँ पे ध्यान रखना, यहाँ पे देखो एक्स वाई का टर्म है तो यहाँ पे आपको प्लस माइनस लेना होगा, रूट के बाहर जब वैल्यूज लोगे तो प्लस माइनस यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, एक्स स्क्वायर किसका स्क्वायर रूट है, एक्स का, और यहाँ पे ये देखो ये वाला पार्ट, यहाँ पे कोई स्क्वायर नहीं है तो ये वाले पार्ट पे वैसे ही रूट आएगा दोस्तों, h square minus a b पे, ये ध्यान रखना। अगर यहाँ पे होल स्क्वायर होता तो ये हो जाता, कोई ये एच को क्योंकि बीच में माइनस है तो ये पूरा पार्ट है तो उस पर वैसे ही रूट रहेगा। अब यहाँ तक की चीजें होने के बाद दोस्तों अब चलते हैं नेक्स्ट पार्ट की ओर और नेक्स्ट पार्ट सॉल्व करते हैं। अब देखो यहाँ तक आपने पूरा का पूरा पार्ट सॉल्व कर लिया ना। अब देखो दोस्तों ध्यान से, अब ये पूरा का पूरा पार्ट होने के बाद ये देखो ये एच एक्स है और अगर आप ध्यान से देखोगे प्लस बी वाई है। अब ये एक बार मैं ये देखो प्लस वाला पार्ट लिख रहा हूँ, h h square minus a b, और एक बार फिर से देखो h x plus b y minus वाला पार्ट लिख रहा हूँ under root of h square minus a b. अब यहां तक ये चीजें होने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना चाहिए, देखो यहाँ पे ये वाला पार्ट आप यहाँ ले लो, देखो एच एक्स है minus x under root of h square minus h square minus a b. एक सेकेंड, एक फोन आ रहा है। आओ हेलो, एक सेकंड। तो दोस्तों फोन आया था अर्जेंट ऑफिस से, तो देखो यहाँ पे ये हो गया। और अगर हम ध्यान से देखें, चालू है ना रिकॉर्डिंग, तो यहाँ पे अगर हम ध्यान से देखें तो दोस्तों यहाँ पे ये वाला पार्ट यहाँ पे मैंने ले लिया और यहाँ पे क्या है दोस्तों बी वाई इक्वल टू क्या हो गया जीरो। और अगर आप लिखना चाहते हो तो एच लिखो और under root of h square minus a b लिखो और एक्स यहाँ पे लिखो और दोस्तों यहाँ पे बी वाई है which is equal to zero. Same अगर आप इसे लिख रहे हो तो एच एक्स ये वाला पार्ट यहाँ पे आएगा तो प्लस हो जाएगा, देखो ये, और सेम यहाँ पे b y equal to zero. Same दोनों में से अगर मैं कॉमन लूँ तो एक्स कॉमन लूँगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों ये b y which is equal to zero. तो ये देखो ये जो आपका पार्ट यहाँ पे तैयार हुआ, तो आप चाहिए तो यहाँ से स्लोप भी निकाल सकते हो और अदरवाइज आप इतना रखोगे तो भी चलेगा। अगर समझो आपको यहाँ पे स्लोप निकालना तो आप बहुत आसानी से स्लोप निकाल सकते हो, या तो इतना भी रख सकते हो। जैसे अगर स्लोप निकालना है तो हम बी वाई लिखते हैं, ये वाला पार्ट हम वहाँ पे भेजते हैं तो ये माइनस हो जाएगा h minus under root of h square minus a b और हाँ साथ में क्या है दोस्तों एक्स है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा वाई इक्वल टू, ये देखो ये माइनस साइन अंदर ले रहा हूँ तो ये देखो ये माइनस साइन मैंने अंदर ले लिया, ये एक्स है और नीचे क्या है दोस्तों बी है। तो आपको पता है कि अपना इक्वेशन आपको पता है y इक्वल टू क्या होता है दोस्तों एम एक्स होता है। तो ये जो पार्ट है एक्स के आगे वो पूरा का पूरा हमारा स्लोप है। तो पहला आपको स्लोप ये मिल गया m one minus h plus under root of h square minus a b upon b. तो ये मैं इसलिए बताया, कभी कभार वो आपको अगर बोलेंगे कि सम ऑफ स्लोप निकालो, मल्टीप्लिकेशन ऑफ स्लोप निकालो, तो ये एम वन हो गया। सेम आप यहाँ से एम टू निकाल दो और दोनों को आप प्लस कर दो तो आपको सम ऑफ स्लोप मिल जाएगा। और कभी-कभी ऐसा भी आपको प्रूफ पूछा जाता है। अब देखो जैसे अगर समझो मुझे ये इक्वेशन चेंज करना है तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे बी वाई आई सी रखूँगा, ये वाला पार्ट वहाँ जाएगा तो माइनस एच, ये दोनों का साइन चेंज कर दे रहा हूँ, minus under root of h square minus a b और नीचे, नीचे अभी कुछ नहीं है, और यहाँ पे क्या है दोस्तों एक्स है। तो यहाँ पे क्या होगा y equal to minus h minus under root of h square minus a b और अपॉन क्या आएगा दोस्तों बी, और यहाँ पे क्या है दोस्तों एक्स है। तो ये फाइनली हमारा क्या आएगा दोस्तों एम टू, क्या आएगा दोस्तों minus h minus under root of h square minus a b upon b. तो ये आपका देखो ये आपका क्या हो गया दोस्तों एम वन और ये आपका एम टू। अगर आपको कभी भी अगर ऐसा निकालना है सम ऑफ स्लोप, अगर समझो ये वैसे तो अपना प्रूफ यहीं पे खत्म हो गया है, बट अगर कभी कभार बोलते हैं जैसे पिछले बोर्ड एग्जाम में एक बार बोला है, तो आप ये दोनों इक्वेशन को प्लस करोगे तो minus two h upon b मिल जाएगा और दोनों को अगर मल्टीप्लाई करोगे तो आपको ए बाय बी मिलेगा। अगर आप नहीं भी कर पा रहे हो तो जस्ट लिख दो equation, add equation one and two, तो ये आ गया ये। तो ये जस्ट आगे का पार्ट में बताया, पर इतना रखोगे तो भी। और इसके बाद आप डायरेक्ट लिख दो। अब देखो अगर आप ध्यान से देखोगे तो इसके अंदर एक्स और वाई वाला ही टर्म है, आपको वहाँ पे प्लस सी वाला टर्म नहीं दिख रहा है, तो डायरेक्ट लिख सकते हो therefore the given equation passing through origin. तो ये भी प्रूफ हो गया।
अब दोस्तों ये होने के बाद अब वेक्टर लेसन के दो तीन प्रूफ्स बहुत ज़्यादा फेमस है, जिसमें सेक्शन फॉर्मूला है जो पिछले बार भी पूछा गया एग्जाम में, और पैरेललोपाइप और टेट्राहेड्रॉन किसी भी हालत में करके जाना है, बहुत सिंपल तरीके से बताऊंगा। अब देखो यहाँ पे दोस्तों आपको ऐसा ही लाइन आएगा, ये भी लिख के शायद नहीं आएगा, theorem of internal division direct आएगा, लेट ए और B be any point on the any point in the space. तो देखो दोस्तों इसका मैं डायग्राम किस तरह से बना रहा हूँ। सपोज मैंने यहाँ पे ले लिया, यहाँ पे मैंने देखो ए लिया और यहाँ पे दोस्तों मैंने बी लिया। अब मैं क्या कर रहा हूँ पता है, देखो यहाँ पे, uh, be the point on the line, R एक पॉइंट है on the line of segment divide internally, मतलब आर कहीं पे है, समझो मैं आर यहाँ पे ले रहा हूँ, वो इंटरनली डिवाइड कर रहा है in the ratio of M is to N, तो मतलब ये एम है और ये एन है, मतलब ये वाला वैल्यू एन है और ये वाला वैल्यू क्या है दोस्तों आपका एम है। और यहाँ पे आपको एक ओरिजिन कंसिडर कर लेना चाहिए। अब देखो तो यहाँ पे आप ओरिजिन कंसिडर कर लोगे तो ये आपका ए बार हो जाएगा, ये आपका आर बार हो जाएगा और ये दोस्तों आपका बी बार हो जाएगा। तो इस तरह से आपको एक डायग्राम बना देना चाहिए फटाक से। और डायग्राम जैसे ही आपने बना दिया तो दोस्तों उसके बाद आप तुरंत आप देखो यहाँ कंसीडर, मैं रेशियो ले रहा हूँ दोस्तों, ए आर ले रहा हूँ, देखो ये आर बीच में ना, तो ए आर अपॉन क्या आएगा दोस्तों आर बी, तो A R upon R B, और ये हमेशा देखना ये दोनों रिपीट होने चाहिए। तो ए आर का रेशियो क्या था, एम इस टू एन में डिवाइड हो रहा है, तो फाइनली हम क्या लिखेंगे दोस्तों, ए आर जो है वो एन से मल्टीप्लाई हो जाएगा और एम जो है वो आर बी से मल्टीप्लाई हो जाएगा। और फाइनली दोस्तों मैं इसको वेक्टर फॉर्म में लिख दूंगा, वेक्टर फॉर्म में देखो आर बी भी आपने लिख दिया। आपने अगर मेरा वेक्टर लेसन अच्छे से देखा होगा, वन शॉट बस देखो, अब ज़्यादा मत देखो, तो आपको पता होगा कि ए आर को हम क्या लिखेंगे, आर माइनस ए लिखते हैं, पहले पीछे वाला फिर आगे वाला। तो यहाँ पे आप इसको लिखोगे तो बी माइनस यहाँ पे हम क्या लिखेंगे आर। तो इसलिए स्टार्टिंग में आपको डिफाइन करना, तो पोजीशन वेक्टर्स आप डिफाइन करते हो। अब ये होने के बाद दोस्तों देखो ये क्या हो जाएगा एन आर, ये क्या हो जाएगा दोस्तों एन ए, और ये क्या हो जाएगा दोस्तों एम बी, और ये क्या हो जाएगा दोस्तों एम आर। अब अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये वाला पार्ट अगर मैं यहाँ पे लेता हूँ तो दोस्तों ये देखो आर वाला पार्ट आप यहाँ पे ले लो, प्लस मैं इसको आगे ही ले लेता हूँ, टेंशन ही नहीं है। देखो पहले ये पार्ट लिखता हूँ, यहाँ पे आएगा तो प्लस, तो यहाँ पे एम आर, फिर ये पार्ट है एन आर, यहाँ पे क्या है दोस्तों एम बी, ये वाला पार्ट आएगा तो यहाँ पे क्या आएगा एन ए। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो आर है, तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों एम प्लस एन, और यहाँ पे एम बी और एन ए, और इसको हम लिखेंगे R bar which is equal to M B plus N A upon M plus N. अब दोस्तों अगर आप ध्यान से देखोगे, बस यहाँ पे आप एक बार यहाँ पे लिख देना कि both A R and R B in same direction, both A R and R B in same direction, हो गया प्रूफ खत्म। पिछले बार आया था थ्री मार्क्स फ्री का मिला। तो देखो ए आर है, फिर मैं यहाँ से आर बी जा रहा हूँ, तो ये सेम डायरेक्शन जा रहा हूँ ना। अब देखो दोस्तों सेम क्वेश्चन है, एक्सटर्नल डिवीजन का है। तो देखो यहाँ पे मैं किस तरह से बना रहा हूँ, देखो ये अब मैं यहाँ पे ये ए है, ये दोस्तों बी है, और एक एक्सटर्नल पॉइंट बोल रहा है कि आर को डिवाइड कर रहा है, तो एक्सटर्नल पॉइंट दिखा दो। अब देखो यहाँ पे एक्सटर्नली ये आर से डिवाइड हो रहा है। हाँ, अब यहाँ पे मैं क्या करूँगा दोस्तों, एक ओरिजिन कंसिडर करूँगा, यहाँ से पहला लिया, यहाँ पे दूसरा और यहाँ पे तीसरा। अब देखो सेम डायग्राम बना रहा हूँ, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों ओ, यहाँ पे क्या आएगा ए बार, ये क्या आएगा दोस्तों बी बार और ये क्या आएगा आर बार। अब देखो दोस्तों डिवाइड कौन से रेशियो में कर रहा है, जो हमारा देखो क्या लिखा है, द थर्ड पॉइंट आर, देखो R divide the A B, A B को डिवाइड कर रहा है externally in the ratio of M is to N. अब यहाँ पे पहले आपको आर कहाँ दिख रहा है, यहाँ दिख रहा है, तो समझ जाना ए से यहाँ तक, यहाँ से डिवाइड होना स्टार्ट हो रहा है, तो ए से ये पूरा वैल्यू पहले क्या है दोस्तों आपका एम है, और फिर यहाँ से ये पूरा वैल्यू आपका क्या है दोस्तों एन है। तो डिवाइड का पार्ट अब यहाँ से हो रहा है, तो यहाँ से पहले मैं यहाँ जाऊँगा फिर यहाँ आऊँगा, तो मतलब एक बार मैं ऐसे जा रहा हूँ फिर अब पीछे आ रहा हूँ, मतलब अपोजिट डायरेक्शन में आ रहा हूँ। तो ये चीज आपको याद रखना चाहिए। तो जब आप कंसिडर करोगे तो देखो यहाँ पे दोस्तों बस ये चीज का ध्यान रखो, कंसिडर करोगे तो क्या लोगे दोस्तों ए आर, और फिर आप आर से इधर आ रहे हो तो आप क्या लोगे आर बी, ये चीज का ध्यान रखना। तो ये क्या है दोस्तों एम है और फिर क्या है एन है, बस। अब देखो इसके बाद ये एन हो जाएगा, ये क्या है दोस्तों ए आर है, ये एम हो जाएगा, आर बी है। फटाफट आप सॉल्व कर सकते हो। एन है, ये क्या आएगा दोस्तों ए आर, और एम है, ये क्या आएगा दोस्तों आर बी। अब अगर आप ध्यान से देखोगे तो हाँ एक चीज ध्यान रखना कि यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो ये ऐसे जा रहा है तो ये ऐसे आ रहा है, तो डायरेक्शन चेंज है, तो यहाँ पे माइनस साइन आएगा, तो यहाँ पे लिख देना कि opposite direction, opposite direction, both the vectors in opposite direction, ऐसे आप स्टार्टिंग में लिख देना। अब देखो दोस्तों इसको मैं ए आर लिख रहा हूँ और ये यहाँ का माइनस साइन बाहर लिख के इसको भी आर बी लिख रहा हूँ। अब दोस्तों ये क्या हो जाएगा एन, ये आपको पता है आर है पीछे, फिर ए है आगे, ये देखो ये एम, ये क्या है बी है, माइनस यहाँ पे क्या है दोस्तों आर है, तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों आर। हाँ, अब अगर आप इसे लिखना चाहोगे तो किस तरह से लिख सकते हो, देखो एन आर, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों एन ए, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों minus N B, minus minus plus M R. अब अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये वाला पार्ट मैं यहाँ ही रख रहा हूँ, देखो एम आर यहाँ ही रख रहा हूँ। मैं क्या कर रहा हूँ पता है, ये वाला पार्ट एन आर वाला, आर वाला पार्ट मैंने बोला एक साथ लेके जाना है, और यहाँ पे देखो एम बी है, इसको यहाँ पे लेके आ रहा हूँ प्लस, और ये एन ए यहाँ पे है, तो ऐसे। अब अगर मैं दोनों में से देखूँ तो आर बाहर है तो एम माइनस एन, तो फाइनली दोस्तों एम बी, देखो ये। अब नेक्स्ट स्टेप में अगर मैं लिखूँ तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों M V vector minus N A vector, और यहाँ पे M divide by एन यहाँ पे हो जाएगा और यहाँ पे आर वेक्टर। देखो आपको माइनस फॉर्म में मिल गया। तो देखो एक झटके में आपका पूरा का पूरा आंसर आ रहा है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन है दोस्तों। हाँ, यहाँ पे कुछ चीजें मैं लेकर आया हूँ जो आपको मैं बताऊंगा। आप देखो यहाँ पे ये वाला ही पार्ट आपको सॉल्व करना चाहिए, वॉल्यूम ऑफ पैरेललोपाइप। टेट्राहेड्रॉन पूछा गया तो हो सकता है पैरेललोपाइप भी पूछा जाए इस बार। और इसको अगर आप ड्रॉ करते हो तो बहुत ही सिंपल तरीके से ड्रॉ कर सकते हो। देखो इसके लिए एक डायग्राम ड्रॉ करो। देखो डायग्राम भी कैसे ड्रॉ करना है वो भी मैं समझा दे रहा हूँ थोड़ा सा। अब देखो यहाँ पे सेम ऐसे ही लेके जाओ, सेम ऐसे लेके जाओ, सेम ऐसे लेके जाओ, अब सेम टू सेम ऐसे लेके जाओ। अब देखो सेम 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 और सेम। तो देखो मैंने यहाँ पे पूरा का पूरा डायग्राम बना दिया। अब डायग्राम बनाने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे ओ वाला पॉइंट लेना है। हाँ, ये यहाँ पे देखो आपको यहाँ पे सपोज मैंने बी लिया, यहाँ पे मैंने ए लिया और यहाँ पे आप सी पॉइंट ले लो। ये आपका बी हो गया, ये आपका सी हो गया और ये आपका ए हो गया। देखो बहुत सिंपल बता रहा हूँ, मजा आ जाएगा। अब देखो दोस्तों यहाँ पे ये इसको मैं बी वेक्टर लूंगा, इसको मैं सी वेक्टर लूंगा, इसको मैं ए वेक्टर लूंगा। हाँ, और हमेशा याद रखना कि यहाँ पे एक परपेंडिकुलर वेक्टर आएगा और वो हमेशा, मैंने आपको सम पढ़ाते टाइम भी सिखाया है कि कभी भी अगर दो वेक्टर ऐसे हैं परपेंडिकुलर है तो उससे जो परपेंडिकुलर वेक्टर है ये दोनों का क्रॉस प्रोडक्ट रहेगा। जैसे यहाँ पे अगर आप सी वेक्टर देख रहे हो, देखो इसके सीधे में नीचे सी है और बी है, तो यहाँ पे क्या आएगा, बी क्रॉस सी आएगा। ये हमेशा याद रखना। इतनी चीजें अगर आपको पता है तो आपके लिए कोई तकलीफ नहीं है। हाँ, बस यहाँ पे एक आपको परपेंडिकुलर ड्रॉ करना होगा हाइट। तो देखो मैं यहाँ पे परपेंडिकुलर यहाँ पे ड्रॉ कर रहा हूँ, एक परपेंडिकुलर मैं ले रहा हूँ यहाँ पे, और परपेंडिकुलर सपोज मैं यहाँ से ले रहा हूँ, मैं यहाँ से परपेंडिकुलर ड्रॉ कर रहा हूँ। हाँ, और यहाँ पे जहाँ पे हम परपेंडिकुलर ड्रॉ कर रहे हैं वहाँ पे पी ले ले रहा हूँ। तो ए पी हो गया अपना परपेंडिकुलर और यहाँ पे 90 का मार्क है। अब देखो दोस्तों ये पूरा का पूरा पार्ट होने के बाद आपको इनडायरेक्टली वॉल्यूम निकालना है। तो देखो स्टार्टिंग में आप कंसिडर कर दो let O A, O B, O C. आपने क्या क्या लिया, ओ ए क्या लिया, ए वेक्टर, ओ बी क्या लिया, बी वेक्टर, और ए क्या लिया दोस्तों, सी वेक्टर। आपने स्टार्टिंग में कंसिडर कर दिया। और उसके पहले आप लिख दो कि A B C are the coterminal edges of parallelepiped. अब देखो दोस्तों वॉल्यूम ऑफ पैरेललोपाइप में दो चीजें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट करती है। एक होता है दोस्तों इसके नीचे वाले सरफेस पे पैरेललोग्राम है, area of parallelogram into height. ये दो चीज को अगर आप मल्टीप्लाई कर दोगे तो वॉल्यूम ऑफ पैरेललोपाइप आपको तुरंत मिलेगा। तो हमें तो ये पैरेललोग्राम का एरिया पता है यार, उसके साइड का मल्टीप्लीकेशन कर दो, उसका साइड हमें पता है नीचे बी है उसका एक साइड, दूसरा साइड क्या है सी है, उसका कोई प्रॉब्लम नहीं है। मुझे हाइट का प्रॉब्लम है और हाइट हम प्रोजेक्शन रूल से निकालते हैं, तो हाइट आपको निकालना बहुत सिंपल है। देखो पहले मैं यहाँ पे हाइट पहले फाइंड आउट कर दे रहा हूँ, तो हाइट मतलब एपी वेक्टर। देखो मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ हाइट, जिसको हम डिपेंड किससे कर रहे हैं, एपी से। और ये क्या है दोस्तों पता है, ये निकालना है, ये प्रोजेक्शन ऑफ ए। देखो हाइट जो है अगर आप ध्यान से देखोगे दिखाई दे रहा है कि नहीं, तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये वाला पार्ट इस वाले पार्ट को इक्वल है, और यहाँ पे देखो आपको प्रोजेक्शन में कौन सा पार्ट दिख रहा है, बीच में ए दिखाई दे रहा है। तो आप यहाँ पे हमेशा जो बीच में आपको पार्ट दिखाई दे रहा है ए दिखाई दे रहा है, तो प्रोजेक्शन ऑफ ए, ये देखो ये बीच में पार्ट दिखाई दे रहा है और ये किसको इक्वल है, ये वाला देखो दोनों पैरेलल है, तो ऑन किस पे लोगे, ऑन ये वाला किसको पैरेलल है इसको, तो ऑन बी क्रॉस सी को लोगे। तो दिमाग में हमेशा याद रखना, देखो ये जो है वो पैरेलल किसको है और बीच में क्या है, तो projection of A on B cross A, B cross C, ऐसे अपने दिमाग पे बिठा के रखना है। देखो ये, ये जो हमारा एपी जो हाइट है ना, इसके बीच में क्या दिख रहा है आपको, ए बार दिख रहा है, और इसको पैरेलल क्या है दोस्तों, यहाँ पे क्या है बी क्रॉस सी, तो आप क्या करोगे A projection on B cross C. और दोस्तों हम प्रोजेक्शन लिखते टाइम बहुत सिंपल सा तरीका लिखते हैं, वो भी समझा दे रहा हूँ। जैसे पी प्रोजेक्शन ऑन क्यू लिखोगे तो इसको कैसे लिखते हैं, इनडायरेक्टली पी लिखूंगा, प्रोजेक्शन किस पे क्यू है, और दोनों के बीच में डॉट प्रोडक्ट आता है, और जिसके ऊपर ऑन के बाद जो रहता है उसका नीचे हम मैग्नीट्यूड भी लेते हैं, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। तो दोस्तों वैसे ही अगर आप यहाँ पे लोगे तो यहाँ पे कैसे इसको सॉल्व करोगे, तो देखो <coughs> एपी को अगर मैं सॉल्व कर रहा हूँ, ए प्रोजेक्शन है किसके ऊपर, बी क्रॉस सी पे, तो हम क्या करेंगे दोस्तों यहाँ पे डॉट लेंगे और नीचे सेकंड वाला जो पार्ट है उसका हम क्या करेंगे दोस्तों मैग्नीट्यूड लेंगे, हो गया। तो आप इनडायरेक्टली अगर आप लास्ट टाइम में कुछ नहीं समझ पा रहे हो <coughs> तो आप ये <coughs> याद भी रखोगे तो आपका काम हो गया। अब दोस्तों अपने को क्या निकालना है, <coughs> वॉल्यूम, वॉल्यूम ऑफ पैरेललो पाइप क्या आएगा दोस्तों, हाफ, सॉरी बेस में क्या है दोस्तों, एरिया ऑफ पैरेललोग्राम, और दोस्तों इन टू हाइट है। मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला कि ये इसका वॉल्यूम का फॉर्मूला है, और हर एक चीज का वॉल्यूम हम ऐसे ही निकालते हैं, बेस का लेते हैं, जैसे सिलेंडर का बेस लेते हैं और उसके हाइट से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखोगे बेस ऑफ पैरेललोग्राम, पैरेललोग्राम का साइड कौन सा है, अगर आप नीचे देखोगे पैरेललोग्राम ये जो है तो इसका एक साइड ये बी है और एक साइड क्या सी है। तो हमने पढ़ा है, आपको मैंने पढ़ाया है क्वेश्चन में भी कि दोनों साइड का आप क्या करो, क्रॉस प्रोडक्ट ले लो और मैग्नीट्यूड फॉर्म में ले लो, और इन टू हाइट हमें पता है, हाइट क्या है अपना एपी है, और उसका डायरेक्ट मैं आंसर लिख रहा हूँ दोस्तों बी क्रॉस सी और अपॉन क्या है दोस्तों magnitude of B cross magnitude of C. देखो ये दोनों पार्ट कैंसिल हो गए। अब ये दोनों पार्ट कैंसिल होने के बाद दोस्तों फाइनली यहाँ पे क्या बचा, ए क्रॉस बी A dot B cross C, जिसको मैं इस फॉर्म में लिख सकता हूँ स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट के प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग। इसी का मतलब ये होता है। और फाइनली दोस्तों हमने आंसर ला दिया एक झटके में। तो इस तरह से चीज़ें आपको सॉल्व करने आना चाहिए। अब देखो नेक्स्ट पार्ट है, ये पिछले बार बोर्ड एग्जाम ने इसके ऊपर क्वेश्चन पूछा, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। अब देखो ये अगर आप बना रहे हो तो बहुत आसानी से बना सकते हो। यहाँ पे टेट्राहेड्रॉन बना देता हूँ, जिस तरह से मैं बना रहा हूँ उसी तरह से आप बनाओ, कुछ नया नहीं बनाना है। यहाँ पे आपने चीज़ों को मस्त बना दिया है। अब ये होने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, देखो यहाँ पे सेम वही ओ है, यहाँ पे आपको पता है कि हम यहाँ पे क्या लेंगे, जैसे हमने इसके पहले लिया था, यहाँ पे हम ए लेंगे, यहाँ पे हम बी लेंगे और यहाँ पे हम, चलो हम बी यहाँ ले लेते हैं, ए हो गया, यहाँ पे बी हो गया और यहाँ पे क्या हो गया दोस्तों सी। आपको पता है ये बी वेक्टर, ये सी वेक्टर और ये ए वेक्टर। और आपको पता है कि परपेंडिकुलर हम पहले यहाँ पे हाइट लेंगे, हाइट भी आप लेना, हाइट देखो, हाइट आप यहाँ ए वाले पॉइंट से हाइट आपने कंसिडर किया, देखो यहाँ पे आपने ए हाइट लिया, सेम वही कॉन्सेप्ट है, पी ले लिया और ये परपेंडिकुलर है। तो यहाँ पे आपको पता है कि ये जो है नीचे के वेक्टर बी और सी हैं, तो बी और सी का ये क्या होगा, क्रॉस होगा। सेम वही रूल से जाएंगे, कुछ अलग नहीं है। बस यहाँ पे क्या होगा, नीचे का जो बेस है इस समय क्या है दोस्तों, ट्राइंगल है, बस वो चेंजेस है। तो हम area of triangle into height लेंगे और स्टार्टिंग में टेट्राहेड्रॉन कभी भी आता है तो वन बाय थ्री से आगे लेते हैं, ये चीज़ का ध्यान रखना है। तो एरिया ऑफ ट्राइंगल अगर मुझे निकालना है तो मैं कैसे निकाल सकता हूँ, तो देखो सबसे पहले मैं, हाँ स्टार्टिंग में आप वो सब डिफाइन विफाइन कर लेना, चलो थोड़ा सा मैं डिफाइन कर दे रहा हूँ। लेट ओ ए, ओ बी और ओ सी, ये क्या आ जाएगा ए वेक्टर, ये क्या आ जाएगा बी वेक्टर और ये क्या आ जाएगा दोस्तों सी वेक्टर। अब आप इसके बाद क्या करोगे दोस्तों, देखो ध्यान से, ये पूरा का पूरा आपका पार्ट हो गया। देन दोस्तों इसके बाद आप क्या करोगे, देखो एरिया ऑफ ट्राइंगल मैं निकाल रहा हूँ। एरिया ऑफ ट्राइंगल का फॉर्मूला क्या है दोस्तों, हाफ, और उसके साइड का हम क्या करेंगे, देखो ट्राइंगल में दो साइड है तो हम दोनों का क्या करेंगे, क्रॉस ले लेंगे। तो ये एरिया ऑफ ट्राइंगल का ये फॉर्मूला हो गया। तो ट्राइंगल तो मिल गया। अब ट्राइंगल के बाद अपने को हाइट के लिए गेम खेलना है। हाइट का सेम कॉन्सेप्ट, हाइट हमारा क्या है दोस्तों, देखो हाइट, हाइट क्या है इस समय एपी वेक्टर है और वो आपको पता है क्या आएगा, प्रोजेक्शन ऑफ, देखो प्रोजेक्शन ऑफ, फिर से वही आएगा दोस्तों। देखो ये दोनों के बीच में यहाँ पे ए बार दिख रहा है तो यहाँ पे क्या आएगा, A bar on B cross C पे हमें हाइट लेना है। तो आप लिखते टाइम कैसे लिखोगे, A bar dot B cross C, और नीचे क्या करोगे दोस्तों, इस बी क्रॉस सी का क्या करोगे, मैग्नीट्यूड लोगे। ये भी हो गया। अब ये होने के बाद दोस्तों ये जैसे ही आपने ये पूरा का पूरा पार्ट कंप्लीट किया, ये अपने को एपी का वैल्यू मिला सेम जैसे हमने पीछे निकाला था। जिनसे नहीं हो रहा होगा लास्ट टाइम पे याद भी कर लेंगे तो भी चलेगा। ये सब पार्ट इतना ईजी है कि आप डायरेक्ट आपको पूरा मार्क्स देके जाएगा। अब दोस्तों देखो मुझे यहाँ पे वॉल्यूम ऑफ टेट्राहेड्रॉन मुझे निकालना है तो क्या आएगा दोस्तों, one by three area of triangle और इनटू हाइट, ये फॉर्मूला याद रखना। तो दोस्तों देखो one by three area of triangle का क्या है दोस्तों, वन बाय टू और magnitude of B cross C into height का क्या है दोस्तों, A dot B cross C और नीचे क्या आएगा दोस्तों, magnitude of B cross C. देखो ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट कैंसिल, वन वन जा वन, थ्री टू जा सिक्स, और दोस्तों यहाँ पे क्या है A dot B cross C, और जिसको मैं लिख सकता हूँ वन बाय सिक्स, इसको मैं लिख सकता हूँ ए बी और सी। हो गया। देखो कितना सिंपल तरीके से पूरा का पूरा पार्ट हमने क्या कर दिया दोस्तों, सॉल्व कर दिया। अब ये सॉल्व करने के बाद ये जैसे ही पूरा का पूरा पार्ट सॉल्व हुआ है, अब मुझे लग रहा है कि ये चार चीजें तो आपको बहुत अच्छे से कर लेनी चाहिए। अब कभी कभार क्या होता है पता है, लेसन नंबर थर्ड की भी चीजें आती है, पर लेसन नंबर थर्ड में ये वाला सॉल्व करने के पहले ये मैं सॉल्व कर रहा हूँ कि इस तरह का अगर कोई भी प्रूफ आए, ये तीनों में से कोई भी प्रूफ आए, तो आपको एक तरीका बता दे रहा हूँ ना, आप कोई भी प्रूफ सॉल्व कर सकते हो। बस यहाँ तक तो सबसे पहले ये जितना अभी तक बताया उतना तो आपका रेडी रहना चाहिए हर सबका। बाद में लेसन नंबर थर्ड भी कर लोगे तो बहुत अच्छी बात है, कभी कभार लेसन नंबर थर्ड पे भी क्वेश्चन पूछा जाता है। अब देखो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ, सपोज मैं कोई भी प्रूफ ले रहा हूँ, आपके बुक में बस ये सॉल्व किया है, ये दो बोला है खुद से सॉल्व करने के लिए, मैं ये ले रहा हूँ। अब मैं ये प्रूफ ले रहा हूँ तो मैं उसके पहले <laughs> एक ट्राइंगल बनाऊंगा। सपोज मैंने एक ट्राइंगल बना दिया। अब ट्राइंगल अगर सपोज मैंने बना दिया तो मैं क्या करूंगा बताए, क्योंकि इतना भारी आपको प्रूफ बता दूंगा ना कि आप कभी इस वाले प्रूफ में ये जो तरीका मैं बताऊंगा ना बहुत मजा आ जाएगा। देखो यहाँ पे ट्राइंगल का नेमिंग मैं क्या ले रहा हूँ, हाँ ट्राइंगल का जब अगर समझो आप ये प्रूफ कर रहे हो ना तो यहाँ पे बी है, तो ये बी हमेशा यहाँ पे लेना और बाकी आप अपने मन से ले सकते हो ए और यहाँ पे सी। जैसे अगर समझो आप ये सॉल्व कर रहे हो तो सी आप यहाँ पे लेना, ये सॉल्व कर रहे हो तो इसमें ए आप यहाँ पे लेना, बस ये चीज का ध्यान रखना। तो देखो यहाँ पे बी है तो इसके अपोजिट क्या आएगा बी, इसका अपोजिट क्या आएगा सी और इसका अपोजिट क्या आएगा ए, और यहाँ पे अपन डी ले ले रहे हैं। हाँ एक चीज का ध्यान रखना कि अगर सपोज मैंने इसको एक्स लिया, ये पूरा का पूरा टेन है, अगर समझो ये टू है तो बचा वाला क्या होगा, तो आप बोलोगे टेन माइनस टू एट। तो वैसे ही अगर सपोज ये एक्स है और ये पूरा का पूरा ए है तो ये वाला पार्ट कौन सा आएगा, तो ये हम ए में से एक्स को माइनस कर देंगे। तो बड़ा कौन है दोनों में से ए, क्योंकि ए पूरा है तो ए में से हम क्या करेंगे एक्स को माइनस करेंगे। अब बस भाई पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करना है, फॉर तुरंत बाय तुरंत आंसर आएगा, तुरंत बाय तुरंत। अब देखो यहाँ पे जितना पार्ट हुआ है सेव कर लेता हूँ। अगर आपको इसका पीपीटी फॉर्मेट चाहिए तो हमारे Pradeep Giri academy application पे अवेलेबल करवा दूंगा, पर नीचे कमेंट करोगे तो, जिससे आप सुबह के टाइम एग्जाम में फटाफट इसको देख के नोट्स फटाफट चले जाओ। अब देखो दोस्तों यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो मैं सबसे पहले एक ट्राइंगल कंसिडर कर रहा हूँ, ये वाला बाजू वाला।
अगर देखो मैं इन ट्राइंगल, ट्राइंगल का नाम क्या है दोस्तों, हाँ देखो मैं कौन सा वाला प्रूफ कर रहा हूँ आपको वो मैं बता दे रहा हूँ, सेकेंड वाला। तो वो पहले जो हम प्रूफ कर रहे हैं वो मैं लिख दे रहा हूँ, C square plus A square minus two C A cos B. भाई ये वाला प्रूफ मैं करने वाला हूँ, हाँ तो थोड़ा ध्यान से अच्छे से आपको देखना चाहिए। अब देखो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, इन ट्राइंगल, ट्राइंगल का नाम क्या है, उधर वाले ट्राइंगल का A D C, by Pythagoras theorem, देखो ए डी सी, तो क्या आएगा दोस्तों, ए सी का स्क्वायर, क्या आएगा दोस्तों, ए सी का स्क्वायर मतलब यहाँ पे कौन सा है, हाँ, और यहाँ पे हाइट को हम एच ले लेंगे, तो यहाँ पे क्या दिख रहा है दोस्तों, बी दिख रहा है, तो हम क्या करेंगे, बी का स्क्वायर ले लेंगे, और वन साइड मतलब एच है तो एच का स्क्वायर, और दोस्तों अगर मैं अदर साइड लूँ तो अदर साइड मतलब दोस्तों ये आ रहा है, तो ए माइनस एक्स का स्क्वायर। अब अगर आप लिखोगे तो ये क्या आएगा दोस्तों, बी स्क्वायर, ये क्या आएगा एच स्क्वायर, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, A square minus two A B, two A B मतलब टू ए एक्स और प्लस बी स्क्वायर मतलब एक्स स्क्वायर। और अगर आप ध्यान से देखोगे तो दोस्तों ये पूरा का पूरा हमारा पार्ट कंप्लीट हो गया। अब इससे ज़्यादा मैं सॉल्व नहीं कर सकता, तो मैं इसको इक्वेशन नंबर वन दे रहा हूँ। अब मैं क्या कर रहा हूँ, अब इसके बाद मैं क्या करूँगा दोस्तों, ध्यान से, अब देखो ये वाला पार्ट हो गया, अब ये वाले पार्ट में हम चीज़ों को कवर करेंगे। अब ये वाले पार्ट में अगर मैं चीज़ों को कवर करने की कोशिश करूंगा तो अब ये ट्राइंगल लूंगा, इन ट्राइंगल, ट्राइंगल का नाम क्या है दोस्तों, फोन आ रहा है यार, इन ट्राइंगल ए डी बी। अब यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, by Pythagoras theorem, Pythagoras theorem से क्या आएगा दोस्तों, देखो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो 90 के सामने कौन सा साइड है, C square, one side square मतलब दोस्तों एक्स स्क्वायर, और अदर साइड स्क्वायर मतलब दोस्तों एच स्क्वायर। और यहाँ से आपको एच का वैल्यू निकालना है हर एक क्वेश्चन में, तो यहाँ से अगर आप एच का वैल्यू निकालोगे एच स्क्वायर का, और इसके अंदर पुट कर देना है, तो देखो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ फ्रॉम इक्वेशन वन, तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, बी स्क्वायर, यहाँ पे देखो एच का वैल्यू लिख रहा हूँ C square minus X square और plus A square two A X plus X square. अब देखो ये plus A square A square cancel हो गया। अब देखो दोस्तों ध्यान से, ध्यान से देखना दोस्तों, अब यहाँ पे क्या बचा दोस्तों, B square equal to C square plus A square और माइनस टू ए एक्स। अब यहाँ तक कि अगर चीजें ध्यान से देखोगे तो देखो C square A square B square मिल गया, बस ये वाला इसमें से टू मिल गया, ए मिल गया, बस अपने को सी और कॉस बी चाहिए। तो जिनको नहीं समझ में आ रहा वो डायरेक्ट लिख देना। देखो दो पाइथागोरस अप्लाई किया, आंसर प्रूफ आ गया। बट अगर जिनको समझ में आ रहा है तो वो क्या करेंगे पता है, ये एक्स है, ये वाले ट्राइंगल में कॉस अप्लाई करो, तो ये वाले ट्राइंगल में हमें कौन सा एंगल है, बी है, बी पे कॉस अप्लाई करो, तो यहाँ पे कॉस बी, कॉस का फॉर्मूला क्या आता है, एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनियस। ओ आ ओ ए पता होगा, adjacent upon hypotenuse. Adjacent side कौन सा है दोस्तों, ये अपोजिट साइड है, ये एडजेसेंट साइड है, तो एक्स है, और हाइपोटेनियस कौन सा, 90 के सामने वाला सी है। तो फाइनली ये cos B which is equal to क्या आया, एक्स बाय सी, सी यहाँ पे ले लूंगा तो C cos B which is equal to X, तो ये आपको यहाँ पे एक्स का वैल्यू मिल गया। तो फाइनली अगर मैं इसको लिखूँ तो क्या आएगा दोस्तों, B square which is equal to C square plus A square, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों टू ए, एक्स का वैल्यू क्या आएगा दोस्तों सी, और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों कॉस बी। तो यहाँ पे ये पूरा का पूरा अपना प्रूफ हो गया। वैसे आप कौन सा भी प्रूफ कर सकते हो, अब तो भाई नीचे कमेंट होना चाहिए। अब चलता हूँ दोस्तों आगे का पार्ट सॉल्व कर रहा हूँ। अब आगे का पार्ट, इसके आगे का शर्त एक बार देख लेता हूँ कॉल कौन सा है, फिर आगे का पार्ट सॉल्व करते हैं। अब दोस्तों ये वाला सम भी सॉल्व करा दे रहा हूँ कि ये भी आपका हो जाए कि ये अगर आपको आउट ऑफ मार्क्स निकालना तो ये सब चीज़ें फटाफट देख लो, कोई दिक्कत नहीं। देखो सेम ट्राइंगल बनाऊंगा, देखो यहाँ पे सेम एक ट्राइंगल बना रहा हूँ। ट्राइंगल में यहाँ पे मैं ए ले रहा हूँ, यहाँ पे बी ले रहा हूँ, सेम जैसे सी ले रहा हूँ। और अगर आप ध्यान से देखोगे तो बी के अपोजिट क्या आएगा बी, सी के अपोजिट क्या आएगा सी, और ए के अपोजिट क्या आएगा दोस्तों ए। अब यहाँ पे अगर मैं ध्यान से देखूँ तो चलो एक परपेंडिकुलर भी ले ले रहा हूँ, जहाँ पे मैं क्या लिख दे रहा हूँ ए डी, तो ये क्या हो गया हमारा परपेंडिकुलर ए डी। अब यहाँ पे देखो आपको ये प्रूफ करना है तो सबसे पहले मेरा सजेशन ये रहेगा कि आप ए डी का सबसे पहले वैल्यू निकालो। तो देखो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ A D which is equal, अगर मैं ए डी का वैल्यू निकालने जाऊँ तो मैं कैसे निकाल सकता हूँ दोस्तों, या तो आप कॉस सी के अकॉर्डिंग वैल्यू ले लो। चलो कॉस सी के अकॉर्डिंग अगर मैं वैल्यू लेता हूँ, देखो यहाँ पे साइन, साइन सी ले लो, साइन सी लूंगा तो इसका साइन का फॉर्मूला क्या था, अपोजिट अपॉन हाइपोटेनियस। तो अपोजिट साइड क्या है, ए डी है, और हाइपोटेनियस क्या है दोस्तों, हाइपोटेनियस क्या है दोस्तों, बी है, तो मैं यहाँ पे बी लूंगा। तो फाइनली ये बी यहाँ पे चले जाएगा और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों साइन सी, और यहाँ पे क्या हो गया ए डी हो गया। तो फाइनली एक इनडायरेक्टली हमें हाइट पता चल गया, इनडायरेक्टली हमें इसका एरिया निकालना है इस ट्राइंगल का, तो हाइट हमने निकाल दिया। अब देखो मैं एरिया निकाल रहा हूँ, area of triangle A B C क्या आएगा, हाफ इंटू बेस, बेस क्या है दोस्तों उसका बी सी है, और हाइट क्या है दोस्तों उसका ए डी है। तो हाफ इंटू बेस क्या है दोस्तों, इनडायरेक्टली बेस को क्या दिया है ए बार दिया है, तो ए आप लिखो, और इसको हाइट को क्या दिया है दोस्तों, देखो हाइट हमने निकाला है बी और साइन सी। तो दोस्तों यहाँ पे हम इसको अच्छे से लिखे तो ए बी साइन सी लिख सकते हैं। तो area of triangle A B C हमारा ये आ गया। देखो ये पूरा का पूरा पार्ट आपने निकाल दिया। अब ये पूरा का पूरा पार्ट निकालने के बाद आप रिमेनिंग पार्ट सिमिलरली लिख के लिख सकते हो कि सिमिलरली यहाँ पे देखो area of triangle A B C, देखो हाफ, यहाँ पे देखो सी है ना, तो यहाँ पे आप साइन ए ले लो। अब ए रहेगा तो बचा क्या दोस्तों, बी और सी। वैसे ही सेम एरिया ऑफ ट्राइंगल यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, ए बी सी सेम, देखो हाफ, अगर समझो ए हो गया सी हो गया तो बी बचा, तो बी ले लिया, तो क्या बचा दोस्तों, ए और सी। तो यहाँ पे हमने तीनों लिखा। अब मैं क्या कर रहा हूँ, तीनों को इक्वेट कर रहा हूँ। देखो इक्वेशन वन, इक्वेशन टू, इक्वेशन थ्री। अब यहाँ पे अगर मैं तीनों को ध्यान से देखूँ तो मैं यहाँ पे देखो लिखूंगा from first, second and third. तीनों में अगर आप देखोगे तो ये पार्ट सेम है, तो सेम पार्ट, और ये जो हाफ वाला पार्ट है ये वाला भी पार्ट सेम है, तो जो सेम वाला पार्ट है वो कैंसिल हो जाएगा और ये बचे वाले पार्ट एक दूसरे को इक्वल हो जाएंगे। तो मतलब यहाँ पे बचा क्या दोस्तों, देखो ये हाफ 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 सेम है, गायब हो जाएगा, और ये वाला भी सेम है, गायब हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, ए बी साइन सी, यहाँ पे क्या बचा दोस्तों, बी सी साइन ए, और यहाँ पे क्या बचा दोस्तों, ए सी साइन बी। अब मैं क्या करूंगा पता है, मैं इस फॉर्म में मुझे चीज़ों को लेके जाना तो मैं पूरे इक्वेशन को क्या करूंगा, स्मॉल ए बी सी से डिवाइड कर दूंगा। तो देखो यहाँ पे ए बी, वो सब आप लिखना, divide whole equation by A B C. देखो यहाँ पे बी सी है, साइन ए है, ए बी सी, यहाँ पे क्या है दोस्तों, ए सी है, साइन बी है, ए बी सी। अगर आप ध्यान से देखोगे तो देखो A B A B cancel, B C B C cancel, A C A C cancel. तो फाइनली क्या आया दोस्तों, साइन सी अपॉन सी, यहाँ पे क्या है दोस्तों, साइन ए अपॉन ए, और यहाँ पे क्या है दोस्तों, साइन बी अपॉन बी। चाहिए तो आप इसका रेसिप्रोकल कर दो, रेसिप्रोकल में सी अपॉन क्या आ जाएगा दोस्तों, साइन सी, ए अपॉन क्या आएगा दोस्तों, साइन ए, और बी अपॉन क्या आ जाएगा दोस्तों, साइन बी। और चाहिए तो और अच्छे से अगर आपको लिखना है तो देखो मैं नेक्स्ट पेज पे आ रहा हूँ, एक सेकेंड, नेक्स्ट पेज पे अगर आपको और, सॉरी ये वाला पार्ट नहीं लेना था, हाँ, ये वाले पार्ट को हमें कॉपी करना है ना, हाँ ये वाले पार्ट। तो देखो ये वाले पार्ट को हमने कॉपी किया। अब देखो यहाँ तक आप आ गए, तो चाहिए तो इसको आप जिस तरह से वहां पे लिखा है, पहले ए वाला लिखना तो आप ए लिख दो, सब इक्वल है। तो A upon sine A, B upon sine B और सी अपॉन साइन सी आपने लिख दिया। यहाँ तक की चीजें हो गई दोस्तों। पर यहाँ पे अगर आप ध्यान से प्रूफ को देखोगे तो इक्वल टू टू आर बोला है और सरकम रेडियस ऑफ ट्राइंगल बोला है। तो ऐसे केस में, ऐसे केस में आपको दोस्तों क्या करना है, सबसे पहले एक ट्राइंगल ड्रॉ करना है और यहाँ पे देखो इसके लिए अब आगे का पार्ट जो मैं ड्रॉ करने जा रहा हूँ, देखो एक डायमीटर मैं ड्रॉ कर रहा हूँ और मैं यहाँ पे एक ट्राइंगल ड्रॉ कर रहा हूँ, ट्राइंगल।
देखो वो सेम लिख रहा हूँ, ए यहाँ पे क्या था, बी था, और यहाँ पे क्या था दोस्तों, सी था। और ये जो पूरा डिस्टेंस है ना दोस्तों, ये पूरा डिस्टेंस है, तो ये कितना मैं ले, डायरेक्ट ले रहा हूँ, टू आर ले रहा हूँ, पूरा का पूरा डिस्टेंस मैं कितना ले रहा हूँ, टू आर, क्योंकि ये डायमीटर है तो मैं यहाँ पे इसको पी ले ले रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं कंसिडर करूंगा लेट ए पी डायमीटर, इसको मैंने डायमीटर कंसिडर किया। और कभी भी अगर ए पी डायमीटर है तो यहाँ पे जो एंगल बनेगा दोस्तों, यहाँ पे देखो जो एंगल तैयार होगा यहाँ पे, वो हमेशा अगर एपी की वजह से जो एंगल तैयार हुआ वो हमेशा 90 का रहेगा। हमेशा याद रखना, ये प्रॉपर्टी आपने टेंथ में ही पढ़ा है कि डायमीटर की वजह से जो एंगल तैयार होगा वो हमेशा क्या होगा, 90 का। तो हमें ये पता चल गया कि एंगल ए सी पी कितना है दोस्तों, 90 है। अब एक और प्रॉपर्टी यहाँ पे सर्कल का यूज होने वाला है। देखो जिनको बहुत कम चीजें लास्ट टाइम में पढ़ना है तो बस याद रखें कि ये वाला एंगल और ये वाला एंगल सेम है, क्योंकि अगर आप इस वाले एंगल का एंड पॉइंट देखोगे तो एसी है, देखो ना इस एंगल का, और इस वाले एंगल का भी आप एंड पॉइंट देखोगे तो एसी है, तो मतलब सेम आर्क में आ रहा है। तो यहाँ पे आप लिख सकते हो angle A B C equal to angle A P C equal both the angle lies in a same arc, मतलब same arc, both the angle inscribe same arc, ऐसे भी आप लिख सकते हो। देखो इसका भी आर्क सेम है और इसका भी आर्क क्या सेम है, तो दोनों का आर्क अगर सेम है तो मैं यहाँ पे डायरेक्टली बोल सकता हूँ कि यहाँ पे देखो अगर ये इनडायरेक्टली बी वाला एंगल है तो मैं इसको साइन बी ले सकता हूँ और इसको मैं क्या ले सकता हूँ दोस्तों, साइन पी। और अगर आप यहाँ से, अगर समझो आप यहाँ से ये देखो ये ट्राइंगल में 90 है, तो अगर आप साइन पी का वैल्यू निकालते हो तो देखो साइन पी का वैल्यू क्या आएगा दोस्तों, देखो ये एंगल है, इसके अपोजिट साइड है ये, तो अपोजिट साइड है, हाँ, और आपको पता है कि ये अपोजिट साइड क्या है, बी है। ट्राइंगल अभी आपको पता है ना, सी का ये सी है और ये ए का ए है, तो अपोजिट साइड अपॉन क्या आएगा दोस्तों, देखो अपोजिट साइड अपॉन हाइपोटेनियस, 90 के सामने वाला हाइपोटेनियस, हाइपोटेनियस पूरा क्या है दोस्तों, टू आर है, तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, टू आर। तो हमें साइन पी का वैल्यू पता चल गया और हमें पता है कि ये साइन पी किसको इक्वल है, साइन बी को, तो इनडायरेक्टली इसका मतलब भी क्या होगा दोस्तों, वही होगा। और आपको क्या चाहिए दोस्तों, बी अपॉन साइन बी चाहिए, तो ठीक है मैं क्या कर रहा हूँ, ये टू आर यहाँ पे ले ले रहा हूँ, ये बी है, साइन बी को यहाँ पे भेज दे रहा हूँ। तो दोस्तों अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे देखो B upon sine B equal to क्या है दोस्तों, टू आर है। और ये देखो ये इसको मैं इक्वेशन नंबर फोर्थ ले रहा हूँ और इसको इक्वेशन नंबर फिफ्थ ले रहा हूँ। अगर आप दोनों को ध्यान से देखोगे, देखो बी अपॉन साइन बी है यहाँ पे दिखाई दे रहा है, तो इक्वल टू आप टू आर लिख सकते हो। देयरफॉर यहाँ पे देखो आप लिखोगे फ्रॉम Fourth and fifth a upon sine A equal to B upon sine B equal to C upon sine C which is equal to B upon sine B किसको इक्वल है टू are को। बहुत ही शानदार प्रूफ करवा के दिया हो दोस्तों। बहुत सारे जगह पे लोग ये वाला आपको प्रूफ दिखाई नहीं देगा, पर ये भी प्रूफ की काफी जरूरत है बहुत अच्छे से। पर मैं चाहता हूँ कि आपका सब कुछ बहुत अच्छे से कवर हो जाए, तो इसलिए कुछ ऐसे पार्ट्स हैं जो आपको सॉल्व नहीं करने चाहिए, एटलीस्ट देख के जाने चाहिए। अगर इस पे कोई क्वेश्चन पूछा तो आपको पता होना चाहिए। जैसे one minus cos two theta, ये फॉर्मूला आपको पता है two cos square, two sine square theta होता है, पर यहाँ पे दोस्तों हाफ एंगल है तो इसलिए हम थीटा वाला फॉर्मूला लेंगे। तो थीटा का क्या होगा, थीटा बाय टू। तो देखो यहाँ पे सेम फॉर्मूला लिया बस ए के टर्म में। तो अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे कॉस ए का फॉर्मूला रखा हुआ है। अगर आपने मेरा ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन नहीं देखा होगा तो याद से देख लेना भाई। तो वहां पे B square plus C square minus A square upon two B C, फिर क्रॉस मल्टीप्लाई किया और बाद में इन्होंने क्या किया, ए को आगे ले लिया और माइनस साइन कॉमन लिया। माइनस साइन कॉमन लिया इसलिए देखो इसका साइन प्लस था माइनस हो गया, इसका भी माइनस था प्लस हो गया, इसका भी प्लस माइनस का प्लस हो गया। बाद में इन्होंने क्या किया पता है, इसको B minus C whole square में कन्वर्ट कर दिया। बाद में हम देखो ए पहला वाला भी स्क्वायर है, ये भी स्क्वायर है, तो अपन एक बार प्लस में लिखते हैं एक बार माइनस में, तो इन्होंने एक बार माइनस और प्लस में लिखा। और बाद में इन्होंने यहाँ पे क्या किया पता है, इसका आप साइन ओपन करो, जैसे यहाँ पे अगर आप ओपन करोगे तो A minus B plus C होगा और दूसरा क्या है A plus B minus C होगा। बाद में इन्होंने क्या किया, यहाँ पे एक एक्स्ट्रा बी लिया, तो यहाँ पे देखो मैं अगर एक्स्ट्रा बी ले रहा हूँ, A plus B plus C लिख रहा हूँ, तो ये माइनस बी मेरा ऑलरेडी बचा है और यहाँ पे प्लस बी ले रहा हूँ तो उसका एक बी ले रहा हूँ, तो A plus B plus C और ये माइनस टू बी आएगा। तो देखो ये वाला स्टेप ऐसे आया है। यहाँ पे भी सेम इन्होंने क्या किया, ए बी था, इन्होंने एक्स्ट्रा सी लिया इसलिए यहाँ पे माइनस टू सी आया। बाद में A plus B plus C जो आपको पता है, A plus B plus C का आंसर टू एस आता है दोस्तों। सेमी पैरामीटर का आपको फॉर्मूला पता होगा, तो इसका आंसर दोस्तों देखो टू एस लिखा इन्होंने, यहाँ पे इसका भी आंसर दोस्तों टू एस लिखा, और देखो दोनों में से टू टू उन्होंने बाहर ले लिया, नीचे के टू से कैंसिल हो गया और फाइनली स्क्वायर को रूट भेजा हो गया। सेम इसी तरह से ये प्रूफ किया है, आपको एक बार देख लेना चाहिए। हाँ ये वाला जुलाई वाले एग्जाम में आया है तो इसलिए मुझे मैं बोल रहा हूँ कि भाई देख लो एक बार ये वाला प्रूफ, बहुत सिंपल सा प्रूफ है। देखो ये हमें नॉर्मली सॉल्व करना है, तो मैंने इसका आर एच एस लिया, आर एच एस लिया और आपको ये तो पता है ना दोस्तों बी का मतलब बी इक्वल टू, अभी आपने पढ़ा B upon sine B which is equal to two R, ये तो आपको पता है। तो बी इक्वल टू क्या आएगा दोस्तों, साइन बी टू आर, ये आपको पता है। तो देखो यहाँ पे टू आर साइन बी लिया, C equal to two R sine C, सब हमने पुट किया। बाद में two R two R cancel हो जाएगा बाहर आके, तो यहाँ पे साइन बी और साइन सी वाला। अब देखो साइन बी माइनस सी का फॉर्मूला मैंने आपको बोला, जब माइनस है तो आगे कॉस आता है, और देखो देखो यहाँ पे कॉस इंटू साइन, और जब प्लस है तो साइन इंटू कॉस आएगा, और ये एंगल सेम है। बाद में हमने क्या किया पता, ये टू टू कैंसिल हो गया, कॉस अपॉन साइन कॉट होगा, साइन अपॉन कॉस टेन होगा। और दोस्तों इसका मतलब ही ये होता है, डायरेक्ट आप लिख सकते हो, देखो कॉट बी प्लस सी को कॉट B plus C upon two को आप direct tan A by two लिख सकते हो डायरेक्ट। तो यहाँ पे देखो ए बाई टू लिखा और ये वाला स्टेप तो सेम आया, और नेक्स्ट स्टेप में टेन अगर आप यहाँ भेजते हो, टेन अगर आप यहाँ पे भेजते हो, या तो आप टेन को सपोज यहाँ पे अगर आप भेजोगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, टेन वाला पार्ट कैसे हो जाएगा, कॉट में हो जाएगा। तो देखो टेन यहाँ पे आएगा तो कॉट हो जाएगा। तो फाइनली दोस्तों देखो b minus c, b plus c cot हो गया और यहाँ पे आपको टेन बी माइनस सी मिला। तो ये याद से आपको एक बार देख लेना चाहिए। और साथ में दो तीन चीजें और बता रहा हूँ। ये देखो ये वाला एक प्रूफ, ये वाला ही प्रूफ एग्जाम में पूछा गया तो आपको जस्ट पता होना चाहिए। देखो यहाँ पे देखो आपने साइन इनवर्स को सबसे पहले क्या लिया, थीटा लिया। ये इसका इंटरवल इन्होंने लिखा है, थीटा का माइनस थीटा का interval minus pi by two to pi by two, ये आपको पता होना चाहिए। हाँ, अब मुझे कॉस लेने के लिए देखो pi, pi by two minus theta लेना है, तो देखो यहाँ पे मैंने कॉस लिया है, इसका इंटरवल हमने लिख दिया, कॉस लिया, और इसी का मतलब क्या होता है दोस्तों, पाई बाय टू रहेगा तो इसी का मतलब साइन होता है। और फाइनली साइन थीटा, देखो ये sine inverse x which is equal to theta है, तो x which is equal to क्या आएगा दोस्तों, साइन थीटा। तो देखो x के प्लेस पे हमने फिर क्या किया, देखो ये जो साइन थीटा था उसके प्लेस पे हमने x लिखा। अब दोस्तों इसके बाद ये क्या हो जाएगा, x यहाँ पे आ जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, या तो कॉस यहाँ पे आ जाएगा तो क्या हो जाएगा दोस्तों, कॉस इनवर्स x हो जाएगा, और यहाँ पे pi by two minus theta रहा। तो बाद में पाई बाय टू हम ऐसे ही रखेंगे और थीटा का वैल्यू क्या है दोस्तों, साइन इनवर्स, साइन इनवर्स लिखेंगे तो वहां पे प्लस हो जाएगा। तो ये जस्ट एक बार अच्छे से अपने दिमाग में आप बिठा लोगे तो ये चीजें भी आपके लिए क्लियर हो जाएगी। इसके बाद दोस्तों कुछ और चीजें मैं आपके लिए लेकर आया हूँ, वो भी आपको एटलीस्ट लास्ट मोमेंट पे देख के जाना चाहिए। ये सॉल्ड एग्जाम्पल का पार्ट है, इनडायरेक्टली ये थियरम पार्ट में दिया नहीं है, जस्ट सम की तरह आपको ये देख के जाना चाहिए। Proof of the angle bisector वाला याद से ये एक बार सम देख के आपको जाना चाहिए, ये वाला और ये वाला दोस्तों अल्टीट्यूड वाला, ये भी कभी कभार प्रूफ में पूछा जा सकता है। बहुत सिंपल सा है, अगर आपने मेरा सभी पार्ट अगर पीछे का अच्छे से पढ़ा है, वेक्टर का वन शॉट देखा है तो आप आराम से कर सकते हो। और जो मेन पार्ट था वो तो मैंने पूरा का पूरा आपको अच्छे से करवा के दे दिया। तो दोस्तों एक घंटे के कम टाइम में मैंने पूरा का पूरा आपको पार्ट वन के पूरे के पूरे थ्योरम कंप्लीट करा दिए। उम्मीद कर रहा हूँ कि आप बहुत अच्छे से सभी चीज़ों को आ, करने वाले हो। और प्लीज़ नीचे एक तारीफ कर देना, तारीफ इतनी होनी चाहिए कि दोस्तों जल्दी से मैं आपके लिए पार्ट टू की भी चीज़ें लेकर आ जाऊँ। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट लेक्चर में, bye bye, take care. Part two का थ्योरम चाहिए तो नीचे कॉमेंट करना। जय हिंद दोस्तों।